Hey guys, how are you? I hope you all must be doing good. Welcome to day 9. Day 9 target sir. Day 8 तक आपने सेक्शन 36 तक कंप्लीट कर लिया था। आई होप आपने कल सेक्शन 36 तक कंप्लीट कर लिया होगा, और जिन्होंने नहीं किया है वो नलायक है। ठीक है, डे 9 का टारगेट मैं आपको दे रहा हूं। आपको बचा हुआ पीजीबीपी पूरा कंप्लीट करना है। क्या क्या है सर? पहले है कुछ डिसअलाउंसेस, पेज नंबर 24 पे कुछ डिसअलाउंसेस दे रखे हैं मैंने। ठीक है, section forty A one, forty A one A, forty A two income tax paid, forty A three salary paid to non resident, forty A five tax paid by employer on non monetary perquisite, और forty B disallowance in case of partnership firm. ठीक है, ये चीजें आपको पढ़नी है। फिर section 24, forty A two, forty A three, section forty three B ये पढ़ना है, फोर्टी थ्री ए भी जरूर पढ़ना है, फॉरेन एक्सचेंज में फ्लक्चुएशंस के वजह से क्या क्या इंपैक्ट होता है वो। फिर सेक्शन फोर्टी थ्री सी ए ये आप कैपिटल गेन्स के साथ पढ़ना। और हाँ, पढ़ने के पहले आपको लेक्चर जरूर देखना है। लेक्चर का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने, वहां क्लिक कर लीजिएगा। वहां आपको एक कोड मांगेगा, अगर आप पहली बार अनअकैडमी पे जा रहे हो तो ये कोड यूज कर लेना, आपको फ्री एक्सेस मिल जाएगा। Forty four double A compulsory maintenance of books of account, forty four A B audit किसने करवाना है, इसके अंदर अमेंडमेंट आ रखा है। और अगर ये अमेंडमेंट के क्वेश्चन करना चाहते हो तो लेक्चर जरूर देखना, फास्ट ट्रैक वाला। सेक्शन 41 डीम्ड प्रॉफिट का है, इंपॉर्टेंट है बट इस पे जनरली क्वेश्चंस नहीं पूछते। और ये फिफ्थ वाला पॉइंट अगर समझ नहीं आ रहा है तो कंसेप्ट बुक में चले जाइएगा। I am telling you the page number where I have given the question regarding this point. Oh my god, page number is page number 118, page number 118, conceptual question 27, वो कर लीजिएगा तो ये पॉइंट समझ में आ जाएगा। फिर लास्ट वाला पॉइंट प्रिजम्पटिव इनकम 44 एडी, 44 एडीए और 44 ए ट्रांसपोर्ट वाला। ठीक है, यहाँ पे एक बात ध्यान से रखना याद कि एडवांस टैक्स 44 ए डी और एडीए वालों को एक इंस्टॉलमेंट में भरना पड़ता, 44 ए वालों को एडवांस टैक्स 4 इंस्टॉलमेंट में ही भरना पड़ता है। ठीक है, ये अमेंडमेंट ऑलरेडी कवर्ड है ऊपर, तो इसको अलग से पढ़ने का जरूरत नहीं पड़ेगा। 44 एडी 4 क्या बोलता है सर? 44 एडी 4 क्या बोलता है याद रखना।
44 एडी ने क्या कहा था कि अगर तेरे को मेरे पास आना है तो कंटिन्यू 5 साल के लिए, अगर बीच में तू कहीं छोड़ के चले गया तो वापस मत आना अगले 5 साल तक। ये 44 एडी 4 बोलता है। मतलब सिंपल सी बात है, अगर कोई असेसी है वो 44 एडी फॉलो कर रहा है, 44 एडी फॉलो कर लिया आपने, तो अगले 5 साल तक आपको 44 एडी ही फॉलो करना पड़ेगा। मतलब जब भी आप पहली बार 44 एडी फॉलो करते हो तो नेक्स्ट 5 इयर्स तक अगर आप एलिजिबल हो, मतलब अगर आपका टर्नओवर 2 करोड़ रुपए या उससे कम है तो आपको 44 एडी ही फॉलो करना पड़ेगा। इन 5 सालों में कभी भी अगर आपने 44 एडी की प्रोविजंस फॉलो नहीं किया तो आप जिस साल आप प्रोविजन फॉलो नहीं करते हो उसके अगले 5 साल तक एलिजिबल नहीं रहते 44 एडी के लिए। 44 एडी ये प्रिजम्पटिव स्कीम का था, प्रोफेशनल्स के लिए है, 50% ऑफ ग्रॉस रिसीट उनकी इनकम हो जाएंगी। 44 एडी में क्या था, 8% ऑफ टर्नओवर, जितना भी आपका टर्नओवर है उसका 8% आपकी इनकम होगी, टैक्स नहीं इनकम होगी, और इतनी इनकम पे नॉर्मल स्लैब रेट से इनकम टैक्स कंप्यूट करके आपको भरना है। बट अगर आपको ये वाला पॉइंट क्या बोलता है, बट अगर आपको due date of filing return of income, return of income file करने की ड्यू डेट के पहले अगर आपको अकाउंट पे चेक, अकाउंट पे ड्राफ्ट या फिर prescribed mode, net banking, RTGS, NEFT से पेमेंट मिल रहा है तो उस पे सिर्फ 6% इनकम मानी जाएगी। ठीक है, और एक बात था यहां पे, अगर पार्टनरशिप फर्म है वो अपने पार्टनर को सैलरी या इंटरेस्ट पे कर रही है तो उसका भी डिडक्शन नहीं मिलता 44 एडी वालों को और 44 एडीए वालों को, बट 44 एई वालों को मिलता है। तो इक्वल हो गया हिसाब, 44 एई वालों को एडवांस टैक्स का बेनिफिट नहीं है, बट 44 एई वालों को सैलरी और इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता। 44 एडी और एडीए वालों को एडवांस टैक्स का बेनिफिट है तो उनको सैलरी और इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिलता। सिंपल सी बात है। और एक चीज जो ध्यान में रखने वाली है सबसे इंपॉर्टेंट, ये जो 44 एडी है ना, ये रेसिडेंट इंडिविजुअल, रेसिडेंट एचयूएफ या रेसिडेंट पार्टनरशिप फर्म को मिलता, बट याद रखना एलएलपीज को नहीं मिलता, एलएलपीज को नहीं मिलता, क्योंकि अभी तक जितने बार भी हमने पढ़ा है ना, जब भी फर्म की बात होती है तो हम एलएलपी को साथ में लेके चलते हैं, बट 44 एडी का ऑप्शन जो है ये एलएलपीज के लिए, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप्स के लिए अवेलेबल नहीं है। I hope इतना आप क्लियर हो चुके होंगे। ठीक है, ये आपको पीजीबीपी आज खत्म कर दीजिए, आज पीजीबीपी पूरा खत्म कर दीजिएगा। कल मैं आपको पीजीबीपी का जबरदस्त चीज बताने वाला हूं, जो जो चीजें आपको करने की है। ठीक है, उसके अंदर और क्या चीज है मेरे को कुछ बताना है क्या? हाँ, ये एक लिमिट आया था कि नॉर्मल बिजनेस वालों के लिए ना जो ऑडिट का लिमिट है वो 1 करोड़ है, कि अगर आपका टर्नओवर 1 करोड़ के ऊपर गया पिछले साल तो आपको ऑडिट करवाना पड़ता था और ऑडिट करने की ड्यू डेट थी। ठीक है, अच्छा चलो पिछले साल मतलब प्रीवियस ईयर में, सिंपल सी बात है, मैं उसको ज्यादा लंबाता नहीं हूं, आप जानते हो ये अगर आपका टर्नओवर 1 करोड़ के ऊपर गया, मान के चलो प्रीवियस ईयर की बात कर रहा हूँ, 2021 में मेरा टर्नओवर अगर गया 1.5 सीआर, तो मेरे को असेसमेंट ईयर 21-22 मतलब इसी साल की बात है बेसिकली, आपको ऑडिट करवाना पड़ेगा, ठीक है। बट जैसे कि आप जानते हो डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया खेल रहे हैं मोदी जी, तो इनने बोला ये जो ऑडिट का 1 करोड़ का लिमिट है ना, ये लिमिट बढ़ के आपके लिए 5 करोड़ हो जाएगा, ये लिमिट बढ़ के आपके लिए 5 करोड़ हो जाएगा अगर आपका जो टोटल रिसीट है, जितना भी टोटल आपको रिसीव हो रहा है उसके 5% से कम है आपका कैश रिसीट, एंड, एंड जितना भी टोटल पेमेंट आप कर रहे हो उसमें से जो भी कैश पेमेंट है वो टोटल पेमेंट का 5% या उससे 5% से कम है। मतलब समझो आपका टोटल आपने जो पेमेंट किया है वो किया है 2 करोड़ का, ठीक है। तो बोलते हैं कि 2 करोड़ का 5% कितना होता है, 2 करोड़ का 5% होता है 10 लाख रुपए, 10 लाख रुपए। तो ये 2 करोड़ रुपए आप जो पेमेंट कर रहे हो, total payment made is 2 crore, तो बोलते हैं ये टोटल पेमेंट का 5% से लेस देन होना चाहिए कैश पेमेंट। तो द मैक्सिमम 10 लाख रुपए का आपने कैश पेमेंट किया, 10 लाख से नीचे का कैश पेमेंट किया और बचा हुआ 1.90 सीआर आपने डिजिटल मोड से पे किया या अकाउंट पे चेक से पे किया, तो आपका जो लिमिट है वो हो जाएगा 5 करोड़। ये एक तो कंडीशन है पेमेंट की और सेम कंडीशन है रिसीट की, जो आपको पैसे रिसीव हो रहे हैं ना उसके लिए भी कंडीशन है। जो पैसे आपको रिसीव हो रहे हैं टोटल रिसीट है, टोटल रिसीट का जो 5% है उससे कम आपको कैश में रिसीव होनी चाहिए। यही दो कंडीशन है। अगर ये दोनों की दोनों कंडीशन आपकी फॉलो होती है, मतलब जो कैश पेमेंट है वो टोटल पेमेंट के 5% से कम है और जो कैश रिसीट है वो टोटल रिसीट के 5% से कम है, तो आपका ऑडिट का लिमिट बढ़ के हो जाएगा भैया 5 करोड़। कितना हो जाएगा? 5 करोड़, ठीक है। तो ये ध्यान से पढ़ना। नॉर्मल प्रोफेशनल, प्रोफेशनल्स के लिए लिमिट कितना है? 50 लाख रुपए का, ठीक है। चलिए दोस्तों के साथ जरूर शेयर करते रहिए सर ये जो इनिशिएटिव है, और जो भी आपको लग रहा है इसको कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। Thank you very much, bye bye, take care, love you all guys, मिलते हैं कल वापस से।